Hello guys, welcome back to our channel jobs wale bhaiya। अभी आपके स्क्रीन पर फ्रेंड्स जैसे कि दिख रहा है कि चार हज़ार छः सौ बिरासी पदों पे यहाँ पे बिहार के अंदर वैकेंसी आने वाली है, जिसमें से फ्रेंड्स आपको बता दें कि 17 मई से यहाँ पे आपको दो हज़ार एक सौ सत्तासी पद जो शुरू होने वाली थी वो शुरू हो गई है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये जो है स्नातक स्तरीय है दो हज़ार एक सौ सतासी। अभी आप भी हम लोग इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं चार हज़ार छः सौ बिरासी के अंदर कौन से कौन से पोस्ट हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो सीटें हैं फ्रेंड्स वो बात करें तो बिहार में आईटीआई के अंदर लगभग यहाँ पे बाईस सौ अंठावन सीटें लिखी गई हैं, लेकिन हम पिछले साल से देखते आ रहे हैं यहाँ पे लगभग बत्तीस से तैंतीस सौ सीटें, ऑलमोस्ट इकतीस सौ यानी कि तीस हज़ार पचपन के करीब में सीटें थी, तो वो बढ़ गई होंगी उम्मीद करते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पे इकतीस सौ मिनिमम सीटें आपको केवल आईटीआई के अंदर अभी खाली हैं, ठीक है। यहाँ पे चार हज़ार छः सौ बेरासी से ज़्यादा आपको लगभग पचपन सौ के आसपास सीटें देखने को मिलेंगी। तो हम लोग पूरा जिक्र करेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स आपको एक छोटी सी मोटिवेशनल स्टोरी बता देते हैं जो अ, कैसे आप भी अपने भविष्य में जॉब ले सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आप लोग को एक छोटी सी मोटिवेशनल स्टोरी बता दूंगा। यहाँ पे फ्रेंड्स सार्थक जोशी की बात करेंगे। जॉब सर्च करना फ्रेंड्स आप लोग को पता है कितना डिफिकल्ट काम है। उसमें भी अगर फ्रेंड्स बात करें कि आपके डोमेन से अलग डोमेन में जॉब लगने की बात हो तो और भी मुश्किल है। काफ़ी चीज़ें देखी जाती हैं, डिग्रीज, रिज्यूमे, एक्सपीरियंस, फलां चिलां, बहुत सारी चीज़ें। और इतना देखने के बाद बहुत सारे कम लोग ऐसे हैं जो एक्सपीरियंस से वहाँ जॉब तक पहुँच पाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे लड़के ने जो बी कॉम करने के बाद ब्लू स्टैक्स जैसी बड़ी कंपनी में यहाँ पे हाई पेइंग जॉब ले ली है। मैं बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स सार्थक जोशी की। इन्होंने एग्जैक्टली वही किया है। कॉमर्स पढ़ने के बाद आज ये ब्लू स्टैक्स में सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। Software development is very aspirational job today और बड़े-बड़े कॉलेजेस के सी एस ग्रेजुएट्स भी मुश्किल से ही इतनी बड़ी कंपनी में वेल पेइंग jobs पाते हैं। तो सार्थक ने ये फ्रेंड्स कैसे किया? Two simple reasons, interest and opportunity. Sarthak को फ्रेंड्स यंग एज से ही काफ़ी कोडिंग एंड गेमिंग का शौक था, टेक, और उन्होंने पसंद भी था। उन्हें उसके पीछे क्या होता है वो भी उनकी क्यूरियोसिटी बढ़ाता था, ठीक है फ्रेंड्स। कैरियर के लिए उन्होंने बी कॉम तो परस्यू करना चूज़ कर ही लिया था, बट फिर भी कोडिंग नहीं छोड़ी थी। इंटरेस्ट इतना था कि उन्होंने कॉलेज के फर्स्ट ईयर में ही डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए ऐप बना डाला। क्लियरली इंटरेस्ट तो बहुत था पर अपॉर्चुनिटीज़ लिमिटेड थी। आप आज अगर कॉमर्स की डिग्री लेके सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की जॉब ले जाते हो तो शायद आपका रिज्यूमे ही कहीं शॉर्ट शॉर्ट लिस्ट होगा ही नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यही मुश्किलें थी उनके साथ भी कि अगर वो कॉमर्स की डिग्री के बावजूद भी डेवलपर बनना चाहते थे तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम आपको सॉर्ट आउट करता है फ्रेंड्स relevel.com, जो बस आपके इंटरेस्ट के अनुसार पे आपको यहाँ पे जॉब पेइंग कर रहा है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट डोमेन में। जिस जो भी आपका इंटरेस्ट है उस इंटरेस्ट के आप फील्ड में टेस्ट दीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट, और मात्र 500 मार्क्स लेके आइए 1000 के अंदर, और आपको विद इन 15 डेज़ आपको प्लेसमेंट मिल जाएगी। फ्री ऑफ कॉस्ट है फ्रेंड्स, अभी आप कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, अभी जाइए, अभी रजिस्टर करिए और मनपसंद डेट सिलेक्ट करिए, टेस्ट दीजिए और अपनी मनपसंद कंपनी में जल्दी प्लेस हो जाइए फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं आते। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है।
तो फ्रेंड्स हम लोग बात कर रहे थे बिहार में चार हज़ार छः सौ बिरासी पदों में से यहाँ पे सबसे पहला जो लाइन है लिखा है कि फ्रेंड्स तकनीकी सेवा आयोग इसी महीने के अंत तक श्रम संसाधन विभाग को रिक्ति जांच के लिए भेजेगा, त्रुटि जिससे ना कि ना हो, ठीक है। तो ये क्या चीज़ें भेजेगा फ्रेंड्स, तो मैं आपको बता दूं कि आईटीआई के अंदर जो अनुदेशक की वैकेंसी आने वाली है उसके रिगार्डिंग ये खबर है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि विभिन्न सेक्टरों के बेरोजगार युवाओं के लिए राहत की खबर है। अगले दो महीने में चार हज़ार छः सौ बिरासी पदों के लिए वैकेंसी आने वाली है। इसमें सबसे अधिक आईटीआई इंस्ट्रक्टर के बाईस सौ अंठावन पद हैं, आठ सौ निन्यानवे फ्रेंड्स प्रखंड कृषि पदाधिकारी के हैं, चौदह सौ सत्तर कृषि समन्वयक के हैं, जूनियर जज के हैं। आठ साल से बहाली का इंतज़ार कर रहे थे अभ्यर्थी, जो बाईस सौ अंठावन की बात की जा रही है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं अनुदेशक क्या है। तो फ्रेंड्स आईटीआई के अंदर जो आप टीचर देखते हैं, जो वहाँ पे पढ़ाते हैं, ट्रेनिंग देते हैं स्टूडेंट्स को, बेसिकली कहें तो उनको इंस्ट्रक्टर कहा जाता है, यानी कि अनुदेशक। और वहाँ पे फ्रेंड्स ये वैकेंसी बहुत दिनों से लंबित है, लगभग यहाँ पे दस साल से लोग इंतज़ार कर रहे हैं। केवल गेस्ट फैकल्टी के ही जो वहाँ पे पहले से कार्यरत हैं स्टाफ, वही लोग अभी चला पा रहे हैं। और जो संख्या है फ्रेंड्स आईटीआई की एक सौ उनचास हो चुकी है, तो काफ़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है सभी को। ऐसे में फ्रेंड्स ये वैकेंसी जल्दी ही आ सकती है और ये परमानेंट वैकेंसी आएगी, कोई यहाँ पे संविदा वाली वैकेंसी नहीं है। और साथ में फ्रेंड्स बताया जा रहा था कि इसके अलावा चौदह सौ सत्तर कृषि समन्वयक की, अट्ठासी जूनियर जज की, और फ्रेंड्स बाकी जो है फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं आठ सौ छियासठ प्रखंड कृषि पदाधिकारी की, सत्रह सौ चालीस कृषि समन्वयक, तृतीय स्नातक स्तर से फ्रेंड्स इक्कीस सौ सत्तासी पद जो सत्रह मई से भरे जाने हैं वो भी आप लोगों को पता ही होगा। उसके रिगार्डिंग भी जल्दी ही एक अच्छी वीडियो बनाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोगों तक कोई त्रुटि ना रहे उसके रिगार्डिंग, और आप लोग का फॉर्म सही से फिलअप हो जाए और आप लोग भविष्य में जल्दी ही अपने आप को कोई अच्छे पोस्ट पर नौकरी करते हुए देखें। तो यहाँ पे फ्रेंड्स बात करते हैं कि यहाँ पे कौन लोग अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं फ्रेंड्स आईटीआई में इंस्ट्रक्टर बनने के लिए, तो आपको बस चाहिए बीटेक या डिप्लोमा अगर आप पास आउट हैं, या फिर आप आईटीआई भी पास आउट हैं और साथ में आपके पास एक्सपीरियंस है, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे बन सकते हैं अनुदेशक। लेकिन जिन्होंने फ्रेंड्स सी I T S का डिग्री किया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान देने वाली है, सी टी आई या फिर सी I T S के नाम से भी लोग जानते हैं, अगर आपने किया हुआ है तो डेफिनेटली उनको थर्टी परसेंट का वेटेज मिलेगा अनुदेशक बनने में। अब यूँ एग्जांपल के तौर पे आपको समझाएं तो अगर मान के चलिए कि यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स के एग्ज़ाम होने हैं, तो जिसमें आपको हंड्रेड में से केवल सत्तर मार्क्स का ही एग्ज़ाम काउंट किया जाएगा और बाकी जो तीस नंबर बचते हैं वो आपके जो ट्रेंड हैं C I T S training जिन्होंने किया है उनके जितने भी उन्होंने प्रतिशत हासिल किए हैं, मान के चलिए किसी ने अस्सी प्रतिशत हासिल किया है अपने सी I T S में, तो अस्सी का तीस परसेंट वो निकाल लेंगे, यानी कि चौबीस नंबर उनको मिल जाएगा ऐसे, ठीक है, तीस में चौबीस नंबर। तो डेफिनेटली फ़ायदे वाली चीज़ है जो जिन्होंने सी I T S किया हुआ है। और बाकी जो पोस्ट हैं फ्रेंड्स वो स्नातक स्तरीय हैं, तो जो ग्रेजुएट लेवल हैं वो लोग अप्लाई कर सक कर पाएंगे। सत्रह मई से ही शुरू हो चुका है, तो ज़रूर आप लोग अप्लाई करिए और इसका इंतज़ार करिए। जो भी वैकेंसी जो जैसे ही आती है आपको हमारे चैनल पे अपडेट कर दिया जाएगा। telegram channel और telegram group है, मस्ट ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी अपडेटें हम लोग डालने की कोशिश करते रहते हैं। टाइम जैसे ही थोड़ा बहुत व्यस्त होने के कारण से कभी-कभी हम लोग नहीं कर पाते हैं, उसके लिए सॉरी, लेकिन भविष्य में ऐसे ही आपका सेवा अपडेट करते रहेंगे हम लोग। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद।